Corona वायरस एक ऐसी महामारी है जिसका असर देश के रेलवे बस सेवा पर ही नहीं बल्कि nagpur मेट्रो के विकास पर भी पड़ा है। वर्तमान स्थिति में पूरी तरह से तैयार चार मेट्रो ट्रेन यानी बारह कोच चीन में ही फंसे हैं। जानकारी के अनुसार जिसे मई माह तक भारत आना था, किंतु corona के कारण हर जगह लॉकडाउन की स्थिति रहने से इन कोच का जल्दी आने का कोई आसार भी नहीं दिख रहा। हालांकि प्रशासन के अनुसार उनके पास पहले ही उन्नीस ट्रेन रहने से इसे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। nagpur शहर में लोकल परिवहन व्यवस्था मजबूत करने के लिए वर्षों पहले मेट्रो का काम शुरू किया गया है। सड़कों के बीच-बीच जमीन से कुछ मीटर की ऊंचाई पर मेट्रो को चलाना उद्देश्य था। इनकी कोचेस बनाने का ऑर्डर चीन को ही दिया गया था, जहां दिसंबर से corona का हाहाकार मचा हुआ है। चीन को कुल तेईस ट्रेनें यानी उनसत्तर कोच nagpur मेट्रो के लिए बना कर देना था, जिसमें उन्नीस ट्रेन यानी सत्तावन कोच भारत पहुंच गए हैं, लेकिन अभी भी चार ट्रेन भारत नहीं पहुंच सकी है। मई माह के पहले तक इसे nagpur में आने की उम्मीद की जा रही थी। corona के कारण चीन के हालात वैसे ही खराब है। इसके बाद गत माह से भारत को लॉकडाउन कर दिया गया है। ऐसे में चीन से आने वाली ट्रेनों को कितना इंतजार लगेगा, यह कहना मुश्किल है।